देखिए, प्याज का जो दाम बढ़ा है वो रामविलास पासवान जी और केंद्र सरकार की गलत नीतियों के कारण बना है, क्योंकि आज जब आयात आपको करना चाहिए तो आयात नहीं करते, जब निर्यात करना चाहिए तो निर्यात नहीं करते। जब किसान प्याज लेके जाता है मंडी में उसको मिलता है दो रुपए तीन रुपए किलो, फिर उसकी कालाबाजारी और जमाखोरी करके उस प्याज को कुछ लोग स्टोर कर लेते हैं। जब बाजार में कमी हो जाती है तो उसको सौ रुपए डेढ़ सौ रुपए में बेचा जाता है। तो जमाखोरों, कालाबाजारियों और केंद्र सरकार के बैठे हुए मंत्री रामविलास पासवान जी का ये पूरा एक नेक्सस देश भर में काम करता है, जिसकी वजह से प्याज के दाम हर साल बढ़ते हैं, महंगाई बढ़ती है। मैंने कार्यस्थगन का नोटिस दिया है राज्यसभा के अंदर कि बाकी चर्चाओं को स्थगित करके इस पर चर्चा कराई जाए।